सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं और इंस्टाग्राम में जब भी आपको स्टोरी अपलोड करने का ट्राई करते हैं तो आपके सामने ये एरर देखने को मिलता है, could not upload try again. अगर आपके सामने ये एरर आ रहा है जब भी आप स्टोरी अपलोड करते हैं तो आपको क्या करना है इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए, जिससे कि आप इजीली अपनी स्टोरी को अपलोड कर पाएँ, आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो इस could not upload try again की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सिंपल सा काम करना है, इंस्टाग्राम को ओपन करना है। इंस्टाग्राम को ओपन करने के बाद यहाँ प्रोफाइल पर क्लिक करना है, then उसके बाद थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर सेटिंग्स देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करिए। Then उसके बाद स्क्रॉल करना है और नीचे सेलुलर डाटा यूजेज है, सेलुलर डाटा यूज़, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाते हैं, use less data, data saver. Data saver को ऑन करिए। नीचे आपको हाई रेजोल्यूशन मीडिया है, इस पर आना है और यहाँ पर सेलुलर सेलुलर प्लस वाईफाई, इसको अनेबल कर देना है। Then उसके बाद आपको डायरेक्टली बैक आ जाना है। इससे आपका काम हो जाएगा। अगर फिर भी काम नहीं होता तो एक बार सेटिंग में आइएगा। सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करना है, ऐप्स पर आना है, मैनेज ऐप्स पर आना है, वहीं आपको इंस्टाग्राम को सर्च कर लेना है। इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद आपको स्टोरेज पर क्लिक करना है, नीचे क्लियर डेटा और फिर इसका क्लियर कैच कर देना है। नॉर्मल क्लियर कैच करना है और फिर अपलोड करके देखनी है अपनी स्टोरी। आपको वो एरर जो है फिर से देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपको वो एरर फिर भी देखने को मिलता है then उसके बाद आपको प्ले स्टोर पर आ जाना होगा। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको इंस्टाग्राम को सर्च करना होगा। इंस्टाग्राम को सर्च कर लेते हैं। इंस्टाग्राम को सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ओपन की जगह, तो अपने इंस्टाग्राम को आप अपडेट कर लें। जैसे आप अपने इंस्टाग्राम को अप टू डेट कर लेंगे, आप देखेंगे जो भी प्रॉब्लम होगी आपकी स्टोरी से रिलेटेड वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, फिर से वो आपको देखने को नहीं मिलेगी। ये काम भी आपको ज़रूर से कर लेना है गाइस। Then आपको बैक आ जाना है। फिर उसके बाद आपको मेनली प्रॉब्लम आती है कि ये प्रॉब्लम आपको इंटरनेट की वजह से भी आ सकती है, तो अपना जो भी इंटरनेट वगैरह होगा उसको बंद करके फिर से चालू करें, या फिर आपके मोबाइल में ऑप्शन देखने को मिल जाता है आपको एयरप्लेन मोड का, जिसको हम फ्लाइट मोड बोलते हैं। उस फ्लाइट मोड को एक बार ऑन करना है। जैसे आप उसको ऑन करेंगे आपके नेटवर्क ऊपर से चले जाएंगे और दस सेकंड के बाद उसको फिर से बंद कर दें, तो आपके नेटवर्क रिफ्रेश होकर आ जाएंगे और आपका इंटरनेट भी चलने लगेगा, अगर इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी तो, या फिर आप किसी वाईफाई से कनेक्ट होकर चेक कर सकते हैं। तो गाइस बस यही काम आपको कर लेने होंगे और आपकी जो प्रॉब्लम होगी स्टोरी से रिलेटेड वो झट से दूर हो जाएगी। और फिर आपको अपना मोबाइल को एक बार से पावर बटन दबाना है। बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.